आप सभी का स्वागत है। मार्केट में कैसी ओपनिंग आपको देखने को मिल सकती है Nifty या bank nifty के अंदर, आपको कैसे काम करना चाहिए, कहां पे बाइंग या कहां पे सेलिंग करना चाहिए, उसके पीछे का क्या लॉजिक होने वाला है। आज की वीडियो काफ़ी स्पेशल होने वाली है, तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखते रहिए। चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी के सामने एक जगह bank nifty का चार्ट ओपन किया है। bank nifty या Nifty में कैसी तेज़ी आपको देखने को मिलेगी इसके बारे में हम बात करेंगे। देखिए सबसे पहले तो अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए एक काफ़ी अच्छे लेवल आप सभी के सामने दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पे देखिए जो चीज़ें मैं आपको कल बता के गया था कि भाई मार्केट में नीचे के लेवल पे आपको सीई बाइंग करके चलना है, और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक अच्छी खासी तेज़ी आपको देखने को मिली। मैं आपको लेवल जो बता के गया था ना, वो इस जगह देखिए छत्तीस हज़ार तीन सौ का लेवल बता के गया था, और मार्केट में अगर आप देखोगे तो उसी लेवल से देखिए इसमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली। क्योंकि देखिए मार्केट का जो कल का लो था उस लो को भी देखिए मार्केट ने इस जगह क्रॉस नहीं किया है, तो ये अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है। अच्छा, ये चीज़ें पता कैसे चली इसके बारे में अपन बात करते हैं, क्योंकि सीखना भी काफ़ी ज़रूरी है। तो इसलिए देखिए मैं बिल्कुल बोलना चाहूँगा कि इस वीडियो को कम से कम देखिए हज़ार लाइक पूरे कीजिए, क्योंकि नॉलेज जो हर किसी तक पहुँचना चाहिए और आपका काम है इस वीडियो को शेयर करना, ठीक है। अब चलिए बात समझते हैं कि इसी जगह से क्यों घूमा, क्योंकि यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखिए मैं कल के दिन आपको बता के गया था कि ये वाला जो लेवल है, यानी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो बॉक्स आपका बनते हुए दिखाई दे रहा है, इस बॉक्स में अगर आप देखोगे तो ये आपका क्या था, यहाँ पे क्या था, ये रेजिस्टेंट था। देखिए यहाँ पे क्या था, ये रेजिस्टेंट था। और अगर आप मेरी वीडियो देखते हो तो आप सभी को पता होगा कि जो रेजिस्टेंट होता है वो आने वाला क्या हो जाता है, आने वाला सपोर्ट हो जाता है। यानी अगर मैं बात कहूँ जो पहले इसका रेजिस्टेंट देखने को मिलता था इस जगह छत्तीस हज़ार तीन सौ के आसपास का, वो इसका क्या हो चुका था, इस जगह सपोर्ट हो चुका था, पहली बात, ठीक है जी। हमने क्या समझा, पहला, ठीक है। दूसरी बात अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा, जब मार्केट ने देखिए इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार से, देखिए मैं इस जगह लिखना चाहूँगा अड़तीस हज़ार आठ सौ सत्तर से देखिए यहाँ पर गिरावट दिखाना चालू की थी, तो उस जगह हमने किस चीज़ को फॉलो किया था, हमने फॉलो किया था इस जगह वॉल्यूम। यहाँ पे जो वॉल्यूम आपको दिखाई दे रहा है ना, वॉल्यूम में देखिए गिरावट थी, और गिरावट के साथ अगर आप देखो तो यहाँ पे देखिए मार्केट में जो नीचे वाला जो फॉल आपको दिखाई दे रहा था, यानी जो माइनस फॉल आपको दिखाई दे रहा था, वहाँ से एक अच्छी खासा करेक्शन आपको देखने को मिला। और आज के दिन अगर आप देखोगे तो उसी वॉल्यूम का देखिए यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है। यानी अगर मैं बात करूँ तो नीचे से इसमें काफ़ी अच्छी देखिए स्मार्ट रिकवरी आपको देखने को मिली, जो कि अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है। और देखिए कल का जो लो था उसको भी देखिए मार्केट ने नीचे की साइड नहीं तोड़ा था, तो ये अपने आप में एक अच्छी देखिए तेज़ी आप बोल सकते हो। और मुझे लगता है कि ये तेज़ी आपकी कंटिन्यू रह सकती है, क्योंकि देखिए मार्केट ने जो आज आज देखिए जो क्लोजिंग दी है वो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि सैंतीस हज़ार सात सौ देखिए सैंतीस हज़ार सात सौ छः रुपये पे देखिए इसने क्लोजिंग दी है, जो एक प्लस पॉइंट मुझे इस जगह दिखाई दे रहा है, क्योंकि मार्केट का जो कल का लो हाई था उस हाई के ऊपर देखिए इसने क्लोजिंग दी है। अगर देखिए अगर आपने देखिए अभी तक हमारे Telegram चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो Telegram चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Nifty, bank Nifty स्टॉक के कॉल आप सभी को यहाँ पे दिए जाते हैं, बिल्कुल फ्री में आपको दिए जाते हैं और साथ ही साथ आपको काफ़ी लेवल भी इस जगह बताई जाती हैं, जिससे आपको मार्केट में काम करने का तरीका काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है और काफ़ी हेल्प भी आपको मिलती है। साथ ही साथ देखिए जो मैंने आपके लिए वीडियो जो मैंने पब्लिश किया था उस वीडियो में भी मैंने आपको बताया था कल के दिन कि मार्केट में देखिए नीचे की साइड देखिए एक अच्छा बॉटम बन चुका है और आपको देखिए यहाँ से तेज़ी आपको देखने को मिल सकती है। जैटपॉट देखिए मैंने इस जगह ऑप्शन के बारे में भी बताया था, इसको भी जाके आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं कि मार्केट में अब आपको कैसे काम करना चाहिए, उसके पीछे के क्या लॉजिक हो सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए मैं इस जगह देखिए आपके लिए यहाँ पे देखिए मैं bank Nifty का चार्ट ओपन कर लेता हूँ और bank Nifty का चार्ट देखिए इस जगह मैं लगाना चाहूँगा। ये bank Nifty का चार्ट लग चुका है और यहाँ पे देखिए हमने सबसे पहले लगाया ये चार्ट फाइव मिनट का। फाइव मिनट के चार्ट पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे देखिए मैं एक ट्रेल लाइन ओपन किया है और जो मैंने अभी आपसे बात बोली ना कि मुझे ये क्लोजिंग काफ़ी अच्छी दिखाई दे रही है, वो मैंने क्यों बोला है, क्योंकि मॉर्निंग में अगर आप देखोगे तो मॉर्निंग में देखिए आपको देखने को मिलेगा कि नीचे के लेवल से देखिए एक अच्छा देखिए इसमें ट्रेल लाइन बनता हुआ दिखाई दे रहा था, जो कि देखिए आपका मार्केट फॉलो करता हुआ दिखाई देता। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो आपका देखिए जो गैप था, देखिए इस गैप को देखिए मार्केट ने फिल किया, जो अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है। और मार्केट ने देखिए इस गैप को पूरा फिल नहीं किया। अगर आप सोचो कि भाई मार्केट ने पूरा फिल किया, क्योंकि इसका जो गैप की शुरुआत हुई थी वो सैंतीस हज़ार नौ सौ से शुरुआत हुई थी। कितने से शुरुआत हुई थी? सैंतीस हज़ार नौ सौ से शुरुआत हुई थी। और इसका जो आज का हाई है कि देखिए सैंतीस हज़ार नौ सौ का इसका क्या दिखाई दे रहा था, सैंतीस हज़ार नौ सौ का हाई है इस जगह, ठीक है। और मार्केट ने इस जगह कितना हाई मारा था आज, इस जगह देखिए सैंतीस हज़ार आठ सौ का हाई मारा है, ठीक है, सैंतीस हज़ार आठ सौ का। यानी अभी भी जो इसमें अंतर आपको दिखाई दे रहा है वो सौ पॉइंटों का इस जगह देखने को मिल रहा है। दूसरी बात अगर मैं बात करूँ तो जो ट्रेल लाइन जो हमने देखिए इस जगह ड्रॉ किया था, ये ट्रेल लाइन आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये ट्रेल लाइन अभी तक किसका काम कर रहा था, जी आपका रेजिस्टेंट का काम कर रहा था। और मैंने आपको क्या बताया कि जो रेजिस्टेंट के ऊपर अगर मार्केट एक जगह क्लोजिंग दे देता है तो फिर वो आपका सपोर्ट का काम करता है। तो अब इसके अंदर क्या सपोर्ट आपको दिखाई देगा, अब इसके अंदर आपको सपोर्ट दिखाई देगा सैंतीस हज़ार छः सौ का दिखाई देगा। यानी हम ये चीज़ें को मान के चल सकते हैं कि ऊपर की साइड देखिए इस जगह सैंतीस नौ सौ, नीचे की साइड सैंतीस छः सौ और सैंतीस छः सौ के बारे में तो हमने काफ़ी बार बात की है, काफ़ी बार बात की है। इसी लेवल से हमको इस जगह प्रॉफिट भी देखने को मिला था जब मार्केट में गिरावट आपको देखने को मिली थी। अब चलिए बात कर लेते हैं कि आपको अब कैसे काम करना चाहिए। तो यहाँ पे मैं एक आपको देखिए इस जगह कॉल बताना चाहूँगा कि मार्केट इस जगह देखिए आज का जो हाई, यानी अगर मैं इसमें आपका ऐड करना चाहूँ सैंतीस हज़ार के ऊपर निकल जाता है, सैंतीस हज़ार आठ सौ के ऊपर निकल जाता है, प्लस जो आपकी एक कैंडल है, कैंडल आप कितने मिनट की लोगे, यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, आप 30 मिनट की कैंडल ले सकते हो इस जगह इंटरडे में, ठीक है। 30 मिनट का कैंडल, उसमें जो ओपनिंग नीचे की साइड देता है लेकिन क्लोजिंग इसके ऊपर देता है, तो हम इस जगह क्या कर सकते हैं, हम इस जगह देखिए सीई बाइंग कर सकते हैं, ठीक है, सीई बाइंग कर सकते हैं। फिर हमारा देखिए इस जगह से क्या टारगेट होगा, सबसे पहला तो आपका टारगेट बिल्कुल बगल में मैं आपको देना चाहूँगा सैंतीस हज़ार नौ सौ का टारगेट होगा, क्योंकि ये इसका हाई है, ये वाला जो आपको हाई दिखाई दे रहा है। दूसरा टारगेट हमका क्या होगा, जे वाला होगा, दूसरा टारगेट हमारा जे वाला होगा जो कि आपका कैलकुलेट होके आता है इस जगह अड़तीस हज़ार सौ का, अड़तीस हज़ार सौ का आपका दूसरा टारगेट होगा। और तीसरा टारगेट अड़तीस हज़ार सौ के ऊपर, यानी अगर मैं बात करूँ तो इस जगह अड़तीस हज़ार तीन सौ का आपका दूसरा तीसरा टारगेट होगा। अब यहाँ पे देखिए हम रिव्यू करेंगे, इस वाले लेवल पे हम रिव्यू करेंगे, अड़तीस हज़ार सौ पे हम रिव्यू करेंगे और इसका जो तीसरा टारगेट है वो मैं आपको Telegram चैनल पे बता दूंगा, ठीक है। उसके लिए हमको होल्ड करना है कि नहीं करना है। बाकी ये तीन टारगेट के लिए हम इसमें बाइंग कर सकते हैं, एक, दो और तीन टारगेट के लिए हम बाइंग करके चल सकते हैं। फिर से कंडीशन बताना चाहूँगा कि इस जगह देखिए सैंतीस हज़ार आठ सौ यानी आज के हाई के ऊपर अगर ये क्लोजिंग देता है तो इस जगह हम सीई बाइंग करेंगे। पहला, दूसरा और तीसरा टारगेट आपको देखने को मिलेगा। तीस मिनट का आपको यहाँ पे चार्ट लगा के चलना है। अब मैंने आप सभी के सामने इस जगह वन आवर्स का चार्ट ओपन किया है। देखिए सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि जो आज की तेज़ी आई थी, देखिए इस लेवल से जो तेज़ी आई थी, ये वाला जो लेवल था जहाँ पे सपोर्ट कैसे लिया था वन आवर्स में, जे आपका देखिए जे आपका दिखाई दे रहा है, इसी लेवल पे देखिए जे वाला कॉलम था और इसी लेवल पे अगर आप देखोगे तो ये पूरा रेजिस्टेंट का कॉलम था, यानी जो आपका रेजिस्टेंट था वो आपका यहाँ पे सपोर्ट हो गया था, यानी एक सपोर्ट यहाँ पे था, इस जगह भी सपोर्ट था। और ये कॉल देखिए मैंने आपको इस जगह प्रीमियम ग्रुप में दिया था, इस जगह देखिए मैंने सीई बाइंग करने के लिए आपको इस जगह दिया था, दस बज के पच्चीस मिनट पे दिया था। मैंने बोली बोला भी था कि my view bullish है और मैंने इस जगह देखिए लॉजिक भी मैंने आपको बताया था, आप इसको पुश करके देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो काफ़ी बढ़िया अच्छी देखिए यहाँ पे आपको टारगेट देखने को मिले। अब चलिए बात करते हैं कि आपको कल के दिन कैसे काम करना चाहिए। अभी मैंने आपको बताया कि आप सीई कब बाइंग कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसके पीछे का लॉजिक क्या था कि यहाँ पे अगर आप देखोगे, मैं इसको और जूम करना चाहूँगा जिससे आपको दिखना चाहिए। देखिए अगर आपको नहीं दिखेगा, आपको नहीं समझ में आएगा तो कोई इसका कोई बेनिफिट नहीं है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, आज के दिन देखिए इसमें जो वन आवर्स की कैंडल बनी थी वो इसको पार नहीं कर पाई थी, सैंतीस हज़ार आठ सौ को पार नहीं कर पाई थी, ठीक है। तो इसको पार करना चाहिए जब भी हम सीई बाइंग करेंगे।
अगर मार्केट आपका पहले से ही तेज़ी के साथ ओपन हो जाता है, वो तो कहता है कि भाई मैं पहले से ही तेज़ी के साथ ओपन हो गया, अब बताइए अब क्या करना है। मैं पहले से ही इस जगह देखिए अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास ओपन हो गया। तो अब सवाल आता है कि इस जगह हमको क्या करना है भाई, इस जगह अब हम सीई बाइंग करें या इस जगह अब हम पीई बाइंग करें, क्योंकि अपॉर्चुनिटी अब हमारे हाथ से निकल गया, मार्केट पहले से ही ऊपर की साइड ओपन हो गया इस जगह 500 पॉइंट। तो अब हमको क्या करना है, तो उस जगह देखिए आपका जो रजिस्टेंस बन के आ जाता है, ये वाला जो लेवल है ना, ये रजिस्टेंस है, फिर हम उस जगह सीई बाइंग नहीं करेंगे। उसका देखिए एक लॉजिक है, क्योंकि मार्केट में फिर हमारा जो लॉस है वो लॉस बड़ा हो सकता है, क्योंकि 500 पॉइंट आपका बाजार ऊपर ओपन हो गया। दूसरा जो हमारा एसएल है फिर वो हमारा बड़ा हो जाएगा, ठीक है, इसलिए फिर आपका जो नेक्स्ट तेजी आएगी वो अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास आएगी। हाँ, अगर मार्केट आपका फ्लैट ओपन हो जाता है तो वो काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास ओपन होता है तो उस जगह मैं कंफर्टेबल जो होऊंगा वो पीई बाइंग करने में कंफर्टेबल होऊंगा, क्योंकि मार्केट में देखिए मार्केट अगर इस जगह 500 पॉइंट ऊपर ओपन हो जाता है और इस जगह देखिए अड़तीस दो सौ के आसपास ओपन होता है तो हम कंफर्टेबल इस जगह पीई बाइंग करने में रहेंगे। तो अगर देखिए मार्केट ऊपर की साइड ओपन होता है तो हम कैसे बाइंग करेंगे जो मैं आपको बता देता हूँ। इस जगह अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास ओपन होता है, आपका कैंडल जो होगा वो वन आवर्स का कैंडल होगा, ठीक है, वन आवर्स का कैंडल होगा। कैंडल एक ऐसा बनेगा, इसमें हम क्या करेंगे कि ओपनिंग आपके ऊपर हुई लेकिन क्लोजिंग आपके इसके नीचे होना चाहिए। इसके नीचे होगा तो मार्केट क्या हो जाएगा, बेरिश हो जाएगा। मार्केट क्या हो जाएगा, बेरिश हो जाएगा। तो हम बेरिश में क्या बाइंग करते हैं, बेरिश में हम बाइंग करते हैं इस जगह पीई, ठीक है, हम क्या बाइंग करते हैं, पीई बाइंग करते हैं। तो इस जगह अड़तीस हज़ार अड़तीस हज़ार दो सौ के आसपास हम इस जगह बाइंग करेंगे। पहला टारगेट हमारा होगा अड़तीस हज़ार सौ का, दूसरा टारगेट हमारा होगा सैंतीस हज़ार नौ सौ का और तीसरा टारगेट हमको देखने को मिलेगा सैंतीस हज़ार आठ सौ का। यानी अगर मैं बात करूँ तो इन तीन टारगेट के लिए हम बाइंग कर सकते हैं अगर मार्केट ऊपर की साइड ओपन हो जाता है तो। कि मुझे ऐसा क्यों लगता है, देखिए ये मैंने आप सभी के सामने वन डे का चार्ट ओपन किया, ऐसा मुझे क्यों लगता है कि मार्केट में तेज़ी आ सकती है। सबसे पहले अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा इसने इसके हाई को, यानी जो इसका हाई है, जो आपकी जो गिरावट आई थी उसके हाई को देखिए इसने पार किया, प्लस इंटरडे में पार किया, जो अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है। इसने अपने लो को तोड़ने नहीं दिया इस जगह। तो यहाँ पे हमको क्या दिखाई देगा कि जैसे ही ये आपका सैंतीस हज़ार सैंतीस हज़ार के ऊपर जाता है तो यहाँ पे एक अच्छी खासी मूव आपको देखने को मिल सकती है, जो कि 400 से लेके 500 पॉइंटों के आसपास की मूव मुझे लगता है कि एक अच्छी तेज़ी में आपको देखने को मिल सकती है। बाकी देखिए अभी जो आपको शॉर्ट करना है, अगर आप देखिए सेलिंग चाहते हो कि हाँ भाई मुझे जो गिरावट आ सकती है, तो वो गिरावट कहाँ पे आएगी मैं आपको बता देता हूँ कि भाई गिरावट सैंतीस हज़ार छः सौ के नीचे ही आ सकती है। अगर इंटरडे में जो सैंतीस हज़ार छः सौ को नीचे पार करता है जब भी गिरावट आ सकती है। तेज़ी आपको कब आएगी? तेज़ी मैं आपको बताता हूँ, तेज़ी आपकी जब आएगी जब सैंतीस हज़ार सात सौ पचास के ऊपर निकल जाता है, यानी इंटरडे में ऐसे जाता है और 750 को ऊपर क्रॉस कर देता है तो तेज़ी आ सकती है। बाकी सभी लेवल मैंने आपको बताई दी है। हमारे Telegram चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Telegram चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यहाँ पर Nifty Bank Nifty के कॉल आप सभी को दिए जाते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।